हेलो एवरीवन, आज की जो हम जॉब अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं वो एक न्यूज़ में आया कि इसके रिगार्डिंग जॉब आने वाली है, जो कि हाउसिंग बोर्ड राजस्थान के अंदर 30 साल से अभी कोई जॉब नहीं निकाली गई है, जो कि अब इस पे परमानेंट जॉब के लिए बात चल रही है। ये जो 30 साल बाद परमानेंट जॉब निकाली जाएगी, ये अभी जो पहले जॉब निकाली जा चुकी है इसके अंदर वो सुविधा बेस पे ही चल रही है। तो इसके अंदर जो हाउसिंग बोर्ड के अंदर रिक्रूटमेंट होने वाला है, पूरी न्यूज़ देखते हैं किस किस पोस्टों के लिए रिक्रूटमेंट किया जाएगा। JEn अकाउंटेंट और सूचना सहायक भर्ती के लिए रिक्रूटमेंट किया जाएगा। तो पूरी न्यूज़ मैं आपको पढ़ के बताता हूँ उसमें क्या बताया गया है। हाउसिंग बोर्ड में 30 साल बाद अब JEn, junior accountant, junior assistant, assistant programme, सूचना सहायक, draughtsman project engineer, senior programmer one और असिस्टेंट टाउन प्लानर के रिक्त पदों के लिए 311 पदों में से दो सौ अट्ठावन पदों पे भर्ती के लिए एजेंसी हायर करने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए बोर्ड प्रशासन ने एजेंसी से प्रस्ताव मांगे हैं और मेरिट के आधार पर एजेंसी फाइल फाइनल होगी। यह प्रक्रिया पूरी होते ही आवेदन लेने की तिथि घोषित होगी। इन भर्तियों के लिए लिखित परीक्षा होगी। शेष तिरपन पदों पर राजपत्रित अधिकारियों के पदों के लिए भर्ती की प्रस्तावना आरपीएससी के पास भेजी जाएगी। इससे पहले पदों पर भर्ती के लिए Rajasthan housing board commissioner Pawan Arora ने सेल का गठन कर नियम कायदे निर्धारित करने और एग्जाम कराने वाली एजेंसी चयन का जिम्मा दिया है। हाउसिंग बोर्ड कमिश्नर पवन अरोड़ा ने बताया कि रिटायर होने से हाउसिंग बोर्ड में कई पदों पर Engineer सहित अन्य पदों की खाली है। ऐसे में 30 साल बाद रिक्त पदों की भर्ती की जाएगी। दो सौ अट्ठावन पदों में भर्ती के लिए इसमें 100 JEn के, 50 जूनियर अकाउंटेंट के, 50 जूनियर असिस्टेंट, 6 असिस्टेंट प्रोग्रामर, 18 सूचना सहायक और 34 टाउन प्लानिंग ड्राफ्टमैन की पोस्ट पर भर्ती की जाएगी। तो ये जो वैकेंसी आने वाली है टोटल 311 पदों पे आएगी। 30 साल बाद ये परमानेंट रिक्रूटमेंट होने वाला है। अभी तक ये सुविधा बेस पे ही चल रहा था, तो जल्द ही इसकी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा हाउसिंग बोर्ड के लिए JEn में। तो सिविल वालों के लिए अच्छी खबर है जिन्होंने इंजीनियरिंग सिविल में की है और हाउसिंग बोर्ड में ये वैकेंसी जल्दी आएगी सूचना सहायक और अकाउंटेंट के लिए भी। जैसे इसका नोटिफिकेशन आएगा उसके रिगार्डिंग मैं आपको और इन्फॉर्म कर दूंगा। इसी तरह की जॉब के रिगार्डिंग लेटेस्ट न्यूज़ और नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे साथ बने रहें। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।